हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ अलग बताने जा रहा हूं। मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपना STRATEGY या फिर SETUP जो भी आप तैयार करते हैं ट्रेडिंग करने के लिए, उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं कि वो STRATEGY आपका सही है या फिर गलत है। क्योंकि अगर आपने गलत SETUP तैयार किया, गलत STRATEGY तैयार किया और उसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड ले रहे हैं तो आपके ट्रेड के प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बहुत कम हो जाएंगे, यानी वहां पे लॉसेस में दिखने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और प्रॉफिट आने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो ये चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है और जनरली ये चीज़ आपको नहीं बताया जाता है कि कैसे आप अपने STRATEGY या फिर SETUP को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो हम STRATEGY या फिर SETUP को चेक करेंगे कुछ पॉइंट के बेसिस पे चेक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें उसका क्लियर कट यूटिलाइजेशन चाहिए, यानी हमें उसका इस्तेमाल कहाँ पे करना है, इंट्राडे ट्रेडिंग में करना है या फिर ऑप्शंस में करना है या फिर फ्यूचर्स में करना है या फिर हमें डिलीवरी ट्रेड के लिए करना है या फिर हमें लॉन्ग टर्म ट्रेड के लिए करना है, शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए करना है, क्या यूटिलाइजेशन है, कहाँ पे हम उसका यूज कर सकते हैं, वो हमें क्लियर कट वेल डिफाइंड पता होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है कि उसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या, वो भी हमें क्लियर कट पता होना चाहिए। तीसरा पॉइंट है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, यानी यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड है वो मेरे फेवर में है या नहीं है। तो सारा कुछ करने के बाद ये हमारा लास्ट पॉइंट होगा। अगर इसके बेसिस पे कोई STRATEGY या फिर SETUP खरा उतरेगा तब हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड छोड़ देंगे। उसके बाद हमें एडजस्टमेंट क्या करना होगा, अगर बाई चांस हमारा एसएल हिट होने वाला है तो वहां पे हमें क्या कुछ एडजस्टमेंट करके अपने स्टॉप लॉस को हिट होने से बचा सकते हैं, वो भी आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। साथ ही साथ हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, टारगेट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा, ये भी हमारे पास वेल डिफाइन होना चाहिए ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले। तो चलिए इन सब पॉइंट के बेसिस पे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन सा STRATEGY या फिर SETUP सही है और कौन सा STRATEGY या SETUP गलत है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है बजाज फिनसर्व का वीकली चार्ट है। तो सबसे पहले आपको टाइम फ्रेम देख लेना, यहाँ पे हम वीकली चार्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब इसका यूटिलाइजेशन हमें टाइम फ्रेम से ही आइडिया निकालना होगा थोड़ा बहुत। अगर हम इसके यूटिलाइजेशन पे फोकस करें तो इसके बेसिस पे आप एक काम नहीं कर सकते, क्या नहीं कर सकते, इंट्राडे ट्रेडिंग आप यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पे आप बीटीएसटी ट्रेडिंग भी नहीं कर सकते हैं।
तो इसको आप चाहे यूटिलाइजेशन पे ले लो या फिर इसको आप डिसएडवांटेज भी काउंट कर सकते हैं इस STRATEGY का, अगर हम वीकली चार्ट के बेसिस पे कोई ट्रेडिंग SETUP या फिर TRADING STRATEGY तैयार करते हैं तो। साथ ही साथ इसका यूज हम कहाँ पे कर सकते हैं, इसका यूज हम कर सकते हैं स्विंग ट्रेडिंग में। अगर हमें स्विंग ट्रेड लेना तो इसके बेसिस पे हम आसानी से ट्रेड ले सकते हैं, मंथली बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं, फ्यूचर्स में और ऑप्शंस में हम ट्रेड ले सकते हैं। मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे हम डिलीवरी में भी ट्रेड कर सकते हैं, यानी लॉन्ग टर्म के लिए भी इसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं वीकली चार्ट के बेसिस पे। तो इसका यूटिलाइजेशन आपको क्लियर कट समझ में आ गया। साथ ही साथ इसका हमने एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी काफी हद तक बता दिया कि इसका इस्तेमाल हम इंट्राडे वीटीएसटी में नहीं कर सकते, जो कि इसका डिसएडवांटेज के रूप में काउंट होगा। और इसके बेसिस पे हम स्विंग ट्रेडिंग, डिलीवरी ट्रेडिंग यानी लॉन्ग टर्म में मार्केट में क्या सेंटिमेंट है उसके बारे में हमें यहाँ पे क्लियर कट आइडिया मिल जाता है। और बीच में जो डेली बेसिस पे या फिर जो आवरली बेसिस पे थोड़ा बहुत फॉल्स सिग्नल आता है वो यहाँ पे फिल्टर हो जाता है, वो कुछ यहाँ पे आपको नहीं पता चलेगा। मार्केट का जो एक आपका लॉन्ग टर्म मोमेंटम क्या है, लॉन्ग टर्म डायरेक्शन क्या है, वो हमें क्लियर कट पता चल रहा है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा आपको रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। अगर इस टाइम पीरियड में अगर आप आवरली चार्ट को देखो या फिर 30 मिनट के चार्ट को देखो तो वहां पे बहुत कुछ मार्केट आपको ऊपर नीचे होता हुआ दिखेगा, लेकिन यहाँ पे सारा कुछ फिल्टर होके हमें एक क्लियर डायरेक्शन का पता चल गया कि जो अपसाइड ट्रेंड है उसमें थोड़ा बहुत रुकावट आया है, लेकिन ट्रेंड में चेंज देखने को नहीं मिला है। अगर आपको लॉन्ग टर्म में एक मार्केट का क्लियर डायरेक्शन चाहिए तो उसके लिए आप वीकली चार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारा इसका एडवांटेज है, बाकी डिसएडवांटेज तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब इसके बेसिस पे हम अपना ट्रेडिंग SETUP कैसे तैयार करेंगे इसके बारे में भी हमें यहाँ पे आइडिया होना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए क्या हो रहा है, प्राइस आपका यहाँ से पहले ये जो था ये आपका एक रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, देख सकते हैं प्राइस इसको यहाँ पे टच किया फिर नीचे आ रहा। उसके बाद जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, ये रेजिस्टेंस आपका किसमें कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया, रेसिस्टेंस टर्न सपोर्ट। उसके बाद प्राइस आपका यहाँ से ऊपर गया, एक हाई यहाँ पे आपका फॉर्म किया है जिसको हम एच वन लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ से प्राइस आपका नीचे आया है थोड़ा बहुत, फिर ऊपर गया, फिर दूसरा हाई यहाँ पे बना दिया और उसके बाद वापस से प्राइस नीचे आ गया। तो दोनों जो हाई है वो हमें लगभग एक लाइन में दिख रहा है। तो इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे जो कि हमारा इस तरह का ट्रेंड लाइन बन जाएगा। क्लियर कट है, हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब क्या हुआ, यहाँ से प्राइस आपका वापस से नीचे आया और नीचे पे यहाँ पे आपका एक लो बना दिया। अब इससे पहले हमने क्या देखा कि यहाँ पे भी हमारा जो रेजिस्टेंस है वो सपोर्ट में कन्वर्ट हुआ था। तो इसी लाइन को हम आगे एक्सटेंड करते हुए आगे बढ़ेंगे तो यहीं पे हमारा टच हो रहा है। तो यहाँ पे हमारा एक नीचे में सपोर्ट लाइन भी बनके तैयार हो गया और ऊपर में हमारा एक रेसिस्टेंस लाइन भी बनके तैयार हो गया। अब अगर प्राइस इसको वापस से ब्रेक करके नीचे जाता है तो हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, नहीं तो अगर प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जाता है तो हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं for the target price of this one. ये लेवल मेरा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो देखिए प्राइस यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट किया है तो हम लगभग इस लेवल के करीब, लगभग यहाँ पे हम 12,000 के करीब क्या करेंगे, हम बाई साइड की तरफ हम पोजीशंस लेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। उसके बाद हम इस टारगेट प्राइस के लिए ग्रेजुअली जा सकते हैं, यानी यहाँ पे हम 16,000 के लॉन्ग टारगेट प्राइस के लिए आसानी से हम जा सकते हैं। यहाँ पे हमारा टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, लेकिन यहाँ पे हम लॉन्ग टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हम 5 मिनट का चार्ट यूज नहीं करें, हम वीकली चार्ट यूज कर रहे हैं। तो वीकली चार्ट में एक और बेनिफिट होता है कि यहाँ पे आपको जो ट्रेडिंग सिग्नल्स होता है वो काफ़ी देर के बाद मिलता है, जिसको आप डिसएडवांटेज के रूप में काउंट कर सकते हैं। लेकिन एडवांटेज क्या होता है, जब भी हमें ट्रेडिंग सिग्नल्स मिलता है तो वहाँ पे हमें बिग प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता है। जैसे देख सकते हैं 12,000 से लेकर 16,000 के लगभग आपका 4,000 पॉइंट का प्रॉफिट मिला बजाज फिनसर्व में। अगर हम यहाँ पे परसेंटेज के बेसिस पे काउंट करें तो यहाँ पे आपको लगभग 30% टू 35% तक का रिटर्न दिया है। और इसके लिए अगर हमें पूरा साल भी वेट करना पड़ जाए तो ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप एक साल में 30 टू 35% का रिटर्न कमा रहे हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा रिटर्न होता है। जनरली लोग 15 टू 20% रिटर्न ही सफिशिएंट समझते हैं एनुअली बेसिस पे। तो इसलिए इस बेसिस पे हमें लॉन्ग टर्म ट्रेंड पता चलता है और हमें बिग प्रॉफिट मिलता है इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे। और यहाँ पे हमने एक और काम किया है, यहाँ पे हमने क्या लिया, आरएसआई और डब्ल्यूएमए यानी वेटेज मूविंग एवरेज हमने लिया, जो कि मूविंग एवरेज से थोड़ा सा अलग होता है। ये भी हमें यहाँ पे क्या करता है, फिल्टर प्रोवाइड करता है, यानी जो फॉल्स सिग्नल आएगा उससे हमें बचाता है। अब हमें इसका इस्तेमाल कैसे करना, यहाँ पे आपको एक मिड लाइन दिख रहा होगा रेड वाला, यहाँ पे मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ, देख सकते हैं ये आपका एक मिड लाइन हो जाएगा, ये आपका हो गया एक मिड लाइन। अब हमें जो बाई सिग्नल मिलेगा इसमें लेवल्स आपको 40, 60, 80 दिख रहा होगा। तो 40 से 60 के बीच में हम कोई भी ट्रेडिंग सिग्नल्स नहीं लेंगे, यानी इसके बीच में कोई भी अगर हमें साइन मिलेगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। 40 से नीचे अगर यहाँ पे आपका व्हाइट वाला लाइन ऊपर जा रहा है ग्रीन को ब्रेक करके, तो क्या करेंगे यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस हम चार्ट को देख के इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो बाई सिग्नल मिला हमें लगभग इसी कैंडल पे मिल गया, यानी हमें और अर्ली यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ सिग्नल्स प्रोवाइड किया, लगभग 12,000 के करीब आसपास ही या फिर उससे थोड़ा सा नीचे ही हो सकता है। तो यहाँ पे हमें इसके बेसिस पे भी बाई साइड की तरफ सिग्नल मिल रहा है, यानी यहाँ पे हमने इसको डबल कंफर्मेशन के लिए वेट किया। तो ऐसे ही आप अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल बढ़ा सकते हैं। इस तरह का कोई भी ट्रेडिंग SETUP यूज करके, कोई भी इंडिकेटर यूज करके। तो ये ट्रेडिंग SETUP काफ़ी हद तक सही है और इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो ट्रेडिंग SETUP है जो हमें गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है उसको भी हम देख लेते हैं कि जिसके बेसिस पर हमें ट्रेड SETUP नहीं करना है। तो यहाँ पे अब हम दूसरे चार्ट पे आते हैं और अभी जो हम चार्ट पे आए वो है आपका nifty 50 का आवरली चार्ट। अब यहाँ पे आपको क्या देखना, अब यहाँ पे हम सेम बेसिस पे हम ट्रेडिंग SETUP लेंगे, हम ट्रेड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सेम यूज किया R S I W M A, ये इंडिकेटर हमने यूज किया। अब देखिए ये आपका 40 से नीचे है और यहाँ पे हमें बाई सिग्नल्स मिला है, यानी इसके बेसिस पे हमें बाई साइड की तरफ जाना है। और ये जो सिग्नल हमें मिला है कौन से कैंडल पे मिला, देख सकते हैं इस कैंडल पे हमें ये सिग्नल्स मिला है। तो हम क्या करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल हम इस लेवल के आसपास यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, यानी लगभग होगा मेरा 17,550 के करीब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। अब यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, अगर हम यहाँ पे स्टॉप लॉस रखते हैं तो इसका जो लोएस्ट पॉइंट है वो यहाँ पे हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और ये जो लगभग हो रहा है आपका 17,350 के आसपास हो रहा है। मतलब यहाँ पे जो हमारा एसएल बन रहा है वो आपका काफी बिग 200 पॉइंट का यहाँ पे एसएल बन रहा है। उसके बाद जो हम फर्स्ट टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, देख सकते हैं ये लेवल है, ये हमारा पहला टारगेट प्राइस के रूप में काउंट होगा जो कि आपका लगभग 17,650 के करीब। तो यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस कितना हो गया, टारगेट प्राइस है आपका सिर्फ 100 पॉइंट का और एसएल है आपका 200 पॉइंट का। तो यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड देखें तो मेरे फेवर में नहीं आ रहा है। तो ये जो ट्रेडिंग SETUP यहाँ पे हमने तैयार किया है, ये ट्रेडिंग SETUP क्या है, ये ट्रेडिंग SETUP सही नहीं है। इस ट्रेडिंग SETUP को हमें क्लियर कट अवॉइड करना होगा। तो ये ट्रेडिंग SETUP जो हमने अवॉइड किया, किस बेसिस पे अवॉइड किया, क्योंकि यहाँ पे हमें एसएल ज़्यादा बिग दिख रहा और टारगेट बहुत कम दिख रहा। और वैसे भी अगर टारगेट यहाँ पे रहता भी फिर भी 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता, बहुत बिग हो जाता है। अगर यहाँ पे हमें 200 पॉइंट नुकसान हो गया तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए इतना बिग एसएल होने के बावजूद भी या फिर इतना एसएल आने के बाद ही आप इस ट्रेडिंग SETUP को क्लियर कट अवॉइड कर सकते हो। तो ये समझ में आ गया कि हमें कब इसके बेसिस पे ट्रेड लेना और कब नहीं लेना। वापस से मैं प्रीवियस एग्जांपल पे आना चाहूँगा। अब यहाँ पे क्या किया था हमने, जो ट्रेडिंग SETUP लिया था वो लिया था आपका लगभग 12,000 के करीब, और यहाँ पे जो हमारा एसएल बन रहा है, एसएल जो बनेगा लगभग आपका, मैं आपको लेवल से बता देता हूँ, इसके करीब बनेगा।
आपका 11,000 के करीब आपका एसएल बनेगा, यानी लगभग आपका 1000 से 1200 पॉइंट का हमारा यहाँ पे एसएल बनेगा। लेकिन उसके बेसिस पे ये लाइन पहले से ड्रॉ है, हम टारगेट के लिए जा रहे हैं, जो हमारा टारगेट है वो लगभग है आपका 4000 पॉइंट का। तो यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे वन इज टू फोर हो रहा है, यानी यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलने की प्रोबेबिलिटी 4 गुना है और अगर लॉस हुआ तो हमें छोटा सा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर मेरा टारगेट से हाफ भी आ जाता है तो यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है। तो इस तरीके से हम पूरे ट्रेडिंग SETUP को ऑब्जर्व करने के बाद हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अगर यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं होता तो यहाँ पे भी हम इस ट्रेड को भी अवॉइड कर देते, इस ट्रेड को भी नहीं लेते। सिमिलरली जो मैंने एग्जाम्पल अभी आपको बताया था इसमें क्या था, यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड था वो मेरे फेवर में नहीं था, इसलिए इसको हमने अवॉइड कर दिया। यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जाम्पल दिखाना चाहूँगा। अब देखिए यहाँ पे हम आईसीआईसीआई बैंक के 5 मिनट वाले चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे एक और मैं आपको TRADING STRATEGY बताने जा रहा हूँ, जिसके हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, जिसके ऊपर ये हमारा गैप अप और गैप डाउन TRADING STRATEGY। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हो हमारा गैप अप और गैप डाउन वाला TRADING STRATEGY। नहीं तो इसका लिंक आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा, वहां पे भी क्लिक करके आप इसको देख सकते हो। तो उसके बाद तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि मार्केट जब भी आपका गैप डाउन ओपन होता है तो जो पहला कैंडल का लोएस्ट पॉइंट बना है इसको हम एज ए एसएल के रूप में ट्रीट करेंगे और हम वेट करेंगे कि अगला एक दो कैंडल अगर इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक नहीं किया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे ही इसका हाई ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला है यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं वो लगभग जो लेवल है वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, वो लेवल है 850 के आसपास और जो मेरा एसएल बन रहा है वो बन रहा है लगभग आपका 847 के करीब। यानी यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे 850 के करीब, एसएल बन रहा है 847 के करीब। तो इस तरीके से अगर आप यहाँ पे जाते हैं तो देख सकते हैं प्राइस आपका ऑल द वे कहाँ तक गया है, आपका 860 करीब गया है और यहाँ पे जाने के बाद कैंडल में हमें वीकनेस देखने को मिल गया है। तो यहीं पे हम चाहे तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं क्योंकि कैंडल में हमें कमजोरी देखने को मिल गया, बायर्स का स्ट्रेंथ कम होता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हम 10 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से ले लिए और हम सबसे फर्स्ट 10 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं, जो कि हमारा प्री डिफाइंड टारगेट प्राइस हो सकता था और एसएल सिर्फ मेरा 3 पॉइंट का था। तो यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात करते हैं, यहाँ पे भी काफी हद तक मेरे फेवर में वन इज टू थ्री का मेरा यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड बन रहा है। तो ये ट्रेड भी काफी सटीक ट्रेड है, बेहतरीन ट्रेडिंग SETUP है इसके बेसिस पे ट्रेड लिया जा सकता है। तो यहाँ पे हम एक और ट्रेड SETUP आपको दिखाना चाहेंगे, वहाँ से आपको ये कॉन्सेप्ट और क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं और यहाँ पे हम आ गए एशियन पेंट के डेली चार्ट पे। अगर हम यहाँ पे एशियन पेंट के डेली चार्ट को देखें तो यहाँ पे हमने एक इंडिकेटर इस्तेमाल किया बॉलिंजर बैंड, और इसके बेसिस पे भी बहुत सारे लोग ट्रेडिंग SETUP तैयार करते हैं, TRADING STRATEGY तैयार करते हैं। अब इसके बेसिस पे TRADING STRATEGY क्या होता है, देखिए जैसे ही प्राइस आपका बॉलिंजर बैंड को ब्रेक करके नीचे आता है, जैसे यहाँ पे देखिए इसको ब्रेक करके नीचे आए, यहाँ पे जनरली लोग सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते हैं और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट होता है ये आपका एसएल यानी स्टॉप लॉस के रूप में काम करता हुआ दिखता है। तो यहाँ पे अगर हम इसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे तो हम इस लेवल पे सेल करेंगे, जो हमारा सेलिंग लेवल बनेगा वो बनेगा लगभग आपका 2830 के आसपास, और यहाँ पे जो हमारा एसएल होगा वो होगा आपका 3041 के आसपास, यानी लगभग मेरा जो एसएल बन रहा वो 200 पॉइंट का एसएल बन रहा है। 200 पॉइंट का एसएल का मतलब है कि यहाँ पे 7% के करीब मेरा स्टॉप लॉस बन रहा है, जो कि बहुत बिग स्टॉप लॉस हो जाता है। यहाँ पे भी स्टॉप लॉस मेरे फेवर में नहीं है, इतना बिग स्टॉप लॉस हम नहीं रख सकते हैं और उसके बीच में और कोई स्टॉप लॉस बनता भी नहीं है। जनरली यही स्टॉप लॉस के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम टारगेट भी देख लेते हैं, वापस से हम देख लेते हैं कि हमने जो लिया था वो 2830 के करीब लिया था और यहाँ पे जो हमारा टारगेट प्राइस होगा लगभग आपका इसी के करीब होगा, यानी 2630 ही ले लेते हैं। यानी हमारा जो टारगेट भी बन रहा है वो भी कितने का, 200 पॉइंट के करीब का ही टारगेट बन रहा है। तो जितने का स्टॉप लॉस है उतना का ही टारगेट है, तो रिस्क यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस ट्रेडिंग SETUP को भी हम अवॉइड करेंगे, इस STRATEGY को भी यहाँ पे हम अवॉइड करने की कोशिश करेंगे। तो आपको हमेशा देखना है कि जितना लॉसेस होना चाहिए यानी स्टॉप लॉस आपको छोटा होना चाहिए और टारगेट बिग होना चाहिए, वो ट्रेडिंग SETUP अच्छा ट्रेडिंग SETUP होता है। अगर आपका स्टॉप लॉस बिग बन रहा है तो वो ट्रेडिंग SETUP में रिस्क इंक्रीज होता है, उसको आपको यहाँ पे अवॉइड करना होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज अगर हम आगे भी बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।